असलाम अलेकुम दोस्तों अमीद करते हैं आप सब खरिया से होंगे और भायू आज हमारा वीडियो का टॉपिक है जाने क्यूं मनाया जाता है मौर्रम पर इस हद तक मातम दोस्तों इस वीडियो का आप हमारे साथ आखे तक जरूर देखे और आगे देखने से पहले आप चै अचा इसलाम हुसेन पेगंबर मुहम्मद के नाती थे उन्हें कर्वला की जंग में शहानक भी थी मुहरम को कहराई से समझने के लिए आरीक के उस हिस्से में चलते है जब इसलाम ए खिलाफत यानी की खलीफा कराज था खलीफा उस वक्त पूरी दुनिया में मुसल्मानों का प् पेगंबर साहब के आदेश पर चार खलीफा चुने गए थे और ये खलीफा हमेशा ही लोगों की राय के हिसाब से चुने जाते थे इसलाम ए खिलाफत के करीब पचास साल के बाद इसलामी दुनिया में घौर अत्याचार का दौर आया असल में सीरिया के गवर्णर यसीद ने खुद को खलीफा खोशित कर दिया उसके काम करने का तरीका ठीक बाद्शाहों जैसा था वो लोगों पर अत्याचार करता था इसलाम के काइदे कानून से विपरीद काम करता था वही इमाम हुसेन यानि की पैगंबर मुहम्मद के नाती ने उसे खलीफा मानने से इंकार कर दिया इससे नाराज यसीद ने अपने लोगों को परमान भेजा कि जाओ जाओ जाकर उस हुसेन से कह दो कि या तो मेरे आदेश कापालन करे नहीं दो उसकी गर्दन काट कर ले आओ इसके बाद यसीद के फरमान पर हुसेन को बुलाया गया लेकिन हुसेन ने ऐसे आदमी का कहा मानने से इंकार कर दिया जो कुद को अलह मानता हो हुसेन ने कहा कि मैं एक व्याभिचारी प्रश्टाचारी और खुदा को ना मानने वाले के आदेश को कभी नहीं मानूगा इसके बाद इमाम हुसेन मक्का शरीफ चले गए वहीं इमाम हुसेन की ये बात सुनकर यसीद को काफी गुस्सा आ गया यसीद ने अपने लोगों को मक्का में यातरी बना कर भेजा और इमाम को मारने का आदेश दे दिया ये बात हुसेन को पता जल गए हुसेन जैसे तैसे बचते बचाते अपने परिवार के साथ एराग की और रवाना हो गए हुसेन खूनखराबे से बचना चाहते थे एक रात की महुलत हो ताकि मैं अल्ला की इबादत कर सको इस रात को रोज अशुरा कहा जाता है उस पूरी रात हुसेन ने अल्ला की इबादत की अगले दिन जंग हुई जंग में हुसेन के सभी साती मारे गए दूसरी तरफ हुसेन का च्छे महीने का बेटा अलिय अजगर प कि मेरे बेटे को पानी पिला दो लेकिन सैनिकों को ना तो उस बच्चे की हालत पर दरसाया ना ही उन्होंने हुसेन की बार्वानी नतीजा ये निकला कि अलिय अगर हुसेन के बाहूं में ही प्यास से तड़प कर दम तोड़ बैठा वहीं उसके ठीक बार यजीद के सैनिकों सब्सक्राइब करते हैं कि आपको हमारी इस रिपोर्ट में अपने कई सवालों के जवाब मिलेंगे कथा सागर की पूरी टीम सदैव आपके सुखद जीवन की काम ना करती है कथा सागर डेस्क रिपोर्ट दोस्तों इस वीडियो में ये वीडियो बहुत इंफरमेटिव था दोस्तों इस वीडियो में बद चला कि इमाम हुशें के साथ क्या हुआ था और उन्होंने कितनी मुश्किलों का सामना किया और वो शहीद हो गये और उनका मुर्था बाग ने बहुत उचा किया यहां दोस्तों उसमें बताया गिया कि चार बड़े खलीफा के बारे में लेके नाम नहीं बताए और उसके बाद यजित ने अपने आपको सिरिया में गोशित कर दिया कि मैं खलीफा हूँ और खुदा होने का दावा किया और इधर पता चलता है इमाम हुसें रज्लात आला अन्हों को यह सब बात है क्यांगि यजित विजित का ज्याउत तरीका ता वो इदम इसलामिक के ख़िलाध noises कोई रूल नहीं कि छिलाधा था और जब यह पता चला है Frei थतर इमाम हुसें रज्लात आला अन्हों को चैन सकून से वो चारेते के ज़र देगी कोई जगड़ा वगड़ा ना हो इस वएसे वह वहाँ चले गए और जैसे वक्त गुजरता है तो हालात भी वैसे आ जाते हैं लेकिन यजित की फौज ने तब भी पीछा नहीं छोरा और वहां तक वो लोग पहुच गए पहुचने क के बाद वहाँ पर उनके हालात इतने जबरदस्त तंग हुए और यह एक अजमाईश थी एक उनके लिए कि वो क्या करते हैं हज़रत मुहमाद सब्सक्राइब प्रूफ कर दिया इसलाम के लिए वो पुर्बान हुए और इतनी बड़ी फौच के सामने जब वो खड़े थे और समझ दीजे कि उनके जो बेटे अली अजगर को लेका है कि वो पानी से तरप रहे लेकिन उन फौच को दरा सभी रहम नहीं आया कि कम से कम कुछ पानी का कुछ गत्रा दे दे नहीं अला क्योंकि बच्चे ने हज़त इमाम हुसेर अन्हु के गोदी पर दम तोर दिया और भाई बहुत ही सब्सक्त बात है यह अच्छे आद्मियों की हाला तंदर से खराब हो जाती है और किसी बच्चे अपनी बच्चे की देखना कि उसकी मौत हो गई हुए उसकी मौत हो बच्चे को जरूर शेयर करें और दोस्तों चैनल पहले कि सब्सक्राइब करना ना भूले हम आप सब्सक्राइब वीडियो में फिर मिलत अपना ध्यान अखें